चलो सखी उस देश में जहां कृष्ण का आवास दर्शन करें और जल भरें एक पंथ दो काज यानि एक काम से दोरा फाइदा चलो आम के आम गुटलियों के दाम वाली कहवत तो आपने सुने ही होगी ऐसी थियोरी ऐसा ही कंसेप्ट है हॉम कंपोस्टिंग का हम फल सबजिया लाते हमारे घर में निट्रिशन के लिए स्वाद के लिए उन्हें हम खाते हैं बहुत अच्छा लगता है लेकिन हम क्या करते हैं उनके छिलकों को फेक देते हैं डस्ट बीन में लेकिन अगर हम थोड़ी सी मेनत करने को तयार हों तो हम बना सकते हैं फ्री में उन छिलकों से आपके घर के पोदों के लिए साल भर के लिए कंपोस्ट खाद लिक्वीड फटल लाजर आपको बाहर से एक पैसा भी लगा करके कोई भी खाद नहीं खरेने पड़ेगी और इ सकते हैं देखिए यूटूब पे आपने बहुत सारे फास्ट फरवर्ड मेथड देखियोंगे थैली में भरके रख दीजिए किसी पोर्पने भरके रख दीजिए तकी कंपोस्टिंग का एक अपना प्रोपर साइंस होता है अपना पुरा मेथड होता है अगर उस तरीके से सेख लेनी है अगर होम कंपोस्टिंग सीरिसली करना चाहते हैं तो चलिए जानते हैं सबसे पहली बात वहा इस तरह का आपको एक सेटप बनाना है अपने घर पे एक ड्रम लेना है आपको उसके निचे होल कर लेना है ड्रम का साइज आप अपने रिक्वार्मेंट के पोरा सेटप को बना लेना है आपकी फर्स्टिंग क्या है कि अपको क्या डालना है कागज और गत्ते के टुक्ड़े मैरी मिस हो गई है लेकिन आपको बटा दूँ फिर से बता हुं ूरि और गत्ते के लिएर लगाना है जो काड़बोर होता है वह एक पहले प्रिए लिया और अखवार होता है उसकी लेयर लगाने है उसके उपर आपको मिट्टी की लेयर लगाने हैं यह सब हम क्यूं कर रहे हैं कि जो हम चिलके इसमें डालने वाले हैं उसका 80% तक पानी जो है वो यह सौक कर लेगा और हमारा जो कंपोस्टिंग हो भोती ज्यादा नुट्रिशिय बनते हैं और कंपोस्टिंग का प्रोसेस बहुत फास्ट होता है ड्रम के नीचे हॉल हमने दो वज़े से की हैं एक तुछ इसमें माइक्रो ओर्गनिजम्स होते हैं वो ऑक्सिजन लविंग होते हैं उनको ऑक्सिजन देने के लिए दूसरा हमारा कंपोस्ट बहुत ज्याद ना हो जाए इसलिए हम इसके नीचे हॉल करते हैं साथी साथ माँ आपको बता दूँ कि इसके अंदर आपको फल सब्जियों कि छिलके वगरा तो डाल नहीं है लेकिन स्पेशली ध्यान रखें कि आपको इसमें कोई भी डेली प्रोडेक्ट नहीं डालना है कोई भी पका वह कि हमें सिर्फ और सिर्फ वैट वेस्ट इसमें डालना है अगर बेस्ट कंपोस्ट बनाना है तो बीच बीच में आपको इसमें सूखे पथी गास वगरा भी एड़करते हैं कुछ मेरी वीडियो सारी वीडियो में एकटि नहीं कर पाई एक साथ सूखे कच्रे वाली व साथ साथ क्योंकि नाइटोजन का इन दोनों दो फायदे होंगे एक आपको बैट समेल नहीं आएगी और दूसरा वही बात हमें इसमें फिर से गिला सुखा कच्रे का प्रपोर्शन ठीक रहे हैं सारे के सारे पोदे जल जाएंगे बहुत स्ट्रॉंग होता है तो लिक्विट फटलाजर इजी टू यूज आपको मिल जाएगा गर्मियों की मोसम में अगर आप लिक्विट फटलाजर डालते हैं तो पोदों के लिए बहुत अच्छा होता है एक और बात यह एक शोट वीडियो जो मैंने अपलोड किया था और ओडिजनल क्लिप अभी नहीं है मेरी इसके पास तो मैंने इसको ऐसे सुखा दिया था तो अभी अगली वायत यह है कि आपको उस पूरी कंपोस्ट को अपनी छट पर या किसी खुली जगह पर इसे सुखा देना है तुर कंपोस्ट मिट्टी बन चुका होता है यह देखिए अर्थवम अभी भी अपना काम कर रहा है कि कंपोस्टिंग आपकी अभी भी चालू है और बहुत अच्छी कंपोस्टिंग और आप देखेंगे एक सबसे इंपोर्टेंट बात में आपको बताना भूलगी वह है कि कैसी जाने की हमारा कंपोस्ट अच्छे से बन गया है देखिए जब आपका कंपोस्ट जो है वो उसे बदबुवानी बंध हो जाए उस समय पे आप जान लेना कि आपको कंपोस्ट बन गया उसमें अच्छी भीनी भीनी खुश्बुवानी लग जाएगी खाद वाली मिट्टी उस टेम पे आपको निकाल लेना है उसको सुखा देना है सुखाने के बाद देखिए इस तरह का हो जाएका मेरा कंपोस्ट को ज्यादा ही सुख गया था क्योंकि हम कुछ दिन के लिए बाहर चले गए थे इतना ज्यादा आपको नहीं सुखाना है तो अभी उसके बाद क्य हुई है वो अलग से चलने के ऊपर आ जाएंगे और हमारी बेस्ट चीज हमें मिल जाती है एक बात फिर से आपको रिवाइज करती हुँ मैं जो शोटकट आप देखते हुए यूटूब पे कि थैलियों में भरवर की लोग कच्रा रख देते हैं बोलते हैं और उसको पता नह मैंने खुद किया है ऐसा नहीं होता यह से अधिय को दूब में सब्सक्राइट आता है यूटू जान भीकशक और आंग अक तो काल ने चाहते हैं सिह सअब करेंगा यूज और हम करने कि और आपको बाद पाको बतार तो यह मैं आपको बतागा से देख के देखते देखते सारा का सारा ये compost जो है सुखा करके छान करके टब भर लिया है और ये मेरे पास मेरा most wanted चीज आ चुकी है इतना मुझे मिला है जी हाँ आप सोचेंगे कि पुरा टब भरके हमने इसमें चिलिके डाले इतना साही मिला इतना तो बहुत होता है क्योंकि एक पोदे के लिए आपको एक चमची काफी होता है ये बहुत अच्छा होता है ये देखिए कितना कितना चूरा हो गया है फॉलो का सबजियों का देख अच्छा है ये पिर से रियूज कर सकते हैं फिर से जब कमपोस्टिंग करेंगे जैसे कि आपने देखा था मैंने स्टार्टिंग आपको बताया था हम उसमें इस्सिमाल कर सकते हो लास्ट और सबसे इंपोर्टेंट पॉइंट इस वीडियो का ये है कि प्लीज इस वीडियो को बनाने में आपको ये वीडियो कैसा लगा बताने के लिए प्लीज कमेंट करें और थेंक्यू पर वोचिंग थेंक्यू सो मच वेपी प्लंटिंग एंपी कमपोस्टिंग थैंक्यू